हाय फ्रेंड्स, फाइनली जो है मेरे गुड़हल के पौधे में जो है कलियाँ बनने लगी, फूल खिलने लगा। तो आज का जो वीडियो है Update Video है, इसी के बारे में मैं आपसे बात करूँगी। तो लेट ना करके चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले फ्रेंड्स आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पे नए व्यूअर हैं या अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नीचे सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें और वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। तो ये आप यहाँ पे देख सकते हैं, कुछ टाइम पहले तक इसमें जो है बिल्कुल भी कलियाँ नहीं बन रही थी, फूल नहीं खिल रहा था, इस तरीके से हो गया था। काफ़ी लंबे टाइम से मैं इसे वेट कर रही थी। बहुत सारे मैंने ऑनियन फर्टिलाइज़र, इसमें बनाना पील फर्टिलाइज़र, इन सब का इस्तेमाल करके देख लिया था। फिर मैंने आपको बताया था कि अगर आपने ये काम मेरे साथ साथ किया होगा तो आपके भी गुड़हल के पौधे में ज़रूर फ्लावर खिलने लगे होंगे। ये हंड्रेड परसेंट गारंटी है मेरी, क्योंकि आ, मैंने जो है इसमें डाला था। इससे पहले भी इस पौधे के साथ मेरे ये प्रॉब्लम हो चुका था, तो मैंने उस टाइम पे भी जो है सरसों की खली ही इस्तेमाल की थी और इस टाइम पे भी मैंने सरसों की खली ही डाली थी। जब फूल खिलने लगे तो हमें नहीं डालना है सरसों की खली, क्योंकि उसकी तासीर काफ़ी गर्म होती है। और कैसे डालना है, कैसे करना है, ये इसका मैंने आपको वीडियो भी शेयर किया था। ये वीडियो Update Video है कि हाँ उसका क्या रिजल्ट मिला, पौधे में क्या नहीं मिला। अगर आपने ये काम मेरे साथ साथ किया होगा, अगर आपके भी गुड़हल के पौधे में ये प्रॉब्लम है या अभी तक आपने भी नहीं किया है, तो एक काम कर सकते हैं कि इस तरीके से जैसा मैं बता रही हूँ, मैंने इसका वीडियो एक बार शेयर कर दिया है, आप चाहेंगे तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप वहाँ से जाके चेक कर लीजिएगा। वैसे मैं दोबारा से बताती हूँ, कुछ नहीं करना है। अगर आपके भी गुड़हल के पौधे में फूल नहीं आ रहे हैं, कलियाँ नहीं बन रही हैं, उस केस में जो है आपको इसमें सरसों की खली जो आती है, जिसे हम मस्टर्ड केक बोलते हैं, उसका जो है डेढ़ चम्मच, एक चम्मच से ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं लेना है। मिट्टी की अच्छे से गुड़ाई करके अंदर डालना है, मिट्टी को ऊपर ऊपर बिल्कुल भी नहीं रखना है। इस टाइम तो रेनी सीजन चल रहा है, ऊपर ऊपर रखेंगे ना तो फंगस लग जाएगा। तो आपको मिट्टी पहले अंदर की थोड़ी सी ऊपर की मिट्टी हटा के अंदर हमें डालना है, साइड साइड से डालना है, डायरेक्ट उसके आ, मतलब बीच में नहीं डालना है। साइड साइड गमलों की मिट्टी हटा के डालनी है, ऊपर से दोबारा मिट्टी डाल देनी है। सरसों की खली में जो है कई पोषक तत्व पाए जाते हैं, जो कि हमारे पौधे के लिए, फूल वाले पौधों के लिए बहुत ही अच्छा होता है। जिसमें कि कलियाँ नहीं बन रही हैं तो ये कलियाँ बनाने का बहुत ही अच्छा काम करता है, क्योंकि इसकी तासीर काफ़ी गर्म होती है, तो बार बार इसे यूज़ नहीं करिएगा। उसके बाद जो है आप बनाना पील फर्टिलाइज़र पंद्रह दिन के बाद देखेंगे फूल और कलियां बनने लगेंगी। कलियां बनेंगी तो फूल जाहिर सी है कि खिलेंगे। तो इस तरीके से जो है फिर बनाना ऑनियन पील फर्टिलाइज़र का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स अगर आज का वीडियो आपको हेल्पफुल लगा तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा like share करें फ्रेंड्स एंड फैमिली में। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए। मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।